हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का मेरे इस यूटूब चेनल मनोहरी पर तो आज आपको भगवान स्री किशन जी के बताए गई उपदेश जो कि हम अपने मन को सांत वा इस्तिर कैसे रख सकते हैं क्योंकि हम अपने मन से ही प्रिश्ण खोज लेते हैं और मन में ही उसका ज भगवत गीता में भगवान स्री किशन करते हैं कि मन का बेचेन होना उसका स्वभाव है हमारे मन को लगता है कि अगर वह अलग-अलग बातों के बारे में सोचता रहेगा तो हमें आने वाली हर मुश्किल और मुसिवत से बचा लेगा पर ऐसा होता नहीं है हम अपने जीव लेकिन ऐसंबव नहीं अच्छा अब आप एक बात बताईए क्या आप कोई को कह सकते हैं कि वो काउं काउं की आवाज ना करे या फिर क्या आप किसी मेंड़क को कह सकते हैं कि वह पानी रेखते ही उंची छालांग ना मारे हमारे मन का भी कुछ ऐसा ही है जीवन में कुछ होता है अच्छा या बूरा हमारा मन उस पर काउं काउं करने लगता है काउं काउं से मेरा मतलब है कि चिंता करना व्याकुल होना कोई बूरी बात होती भी नहीं है और मन परेशानी की उंची उंची लपते लेने लगता है कभी कभी तो मुझे ऐसा लगता है कि हम में से परेशान होने के लिए जिते हैं, सारी परेशानी, पीडा, दुविदा, अक्सर हमारे मन की बनाई हुई कहानिया होती है, भगवान च्रीकृषन हमारे मन को सांत और इस्थिर करने के लिए दो उपाई बताए हैं, जो कि पहला है ध्यान लगाना या मेडिटेशन करना, दूस हम सब यही गलती कर बढ़ते हैं, मेडिटेशन या ध्यान का मतलब सिर्फ आख बंद करके बैठना नहीं होता, मेडिटेशन का मतलब होता है कि अपना पूरा ध्यान किसी चीज पर लगाना या उसे हटने नहीं देना, अगर आप रोटी बना रहे हैं, तो सिर्फ उस बात अगर आप पिक्चर देख रहे हैं, तो अपना पूरा ध्यान पिक्चर देखने पर लगाए, यह मत सोचे कि पिक्चर देखकर आप अपना कितना वक्त बरबाद कर चुके हैं, जब आप जीवन के हर छोटे बड़े काम को पूरे ध्यान से करेंगे, तो आपका जीवन ही ए यह नहीं है, कि आप सब कुछ छोड़ कर जंगल में जाकर भैड़ जाए, वेरागे का सच्चा अर्थ यह है, कि आप जो काम कर रहे हैं, उसका क्या नतीजा या क्या रिजल्ट निकलेगा, उसकी चिंता ना करें, जैसे अगर आपने कोई इंटर्विव दिया है, आप यह क कर सकते हैं, कि आप पूरे मन से तैयारी करें, और अपना बेश्ट देने की कोशिश करें, यह नोकरी मिलना या ना मिलना आपके हाथ में नहीं है, इस नतीजे के पीछे अलग अलग चीज़े हैं, जो आपकी बिल्कुल भी कंट्रोल में नहीं है, तो जिस चीज के बारे मे आप कुछ कर ही नहीं सकते, उसके बारे में चिंता भी ना करें, यहीं वेराग्य का सीधा मतलब होता है, और यहीं है भगवान स्री कृष्ण का दूसरा उपाय, मन को चिंता के लप्टों से बचाने का, याद रखी, आप पूरे के पूरे इंसान है, समझदारी, सैयम और क पूसलता से भरे हुए इंसान, आपका मन जब भी कोई की तरह, अलग-अलग बातों पर आपको परिशान करने लगे, तब अपने मन को भी प्यार से समझाईए, और सांत कर लीजी, बस अपने उपर विश्वास रखी, कि आप कभी अपना बूरा नहीं होने देंगे, राध हुए राध